आठ अप्रेल को लगने वाला सूरे ग्रहन इस साल का पहला पूर्ण सूरे ग्रहन है जो बेहद धुरलब है आठ अप्रेल को होने ज़ारे ही ये एक ऐसी खगोली घटना है जो इसके बाद दोबारा आपको जल्दी देखने को नहीं मिलेगी यानि आठ अप्रेल को अगर आप इस पूर्ण सूरे ग्रहन का नजारा देखने से चूप जाते हैं तो इसको दोबारा देखने के लिए आपको कम से कम अगले 20 सालों तक का इंतिजार करना होगा इस खास खगोले घटना को देखने के लिए विग्यानिक खगोल शास्त्रियों के अलाबा अंतरिक्ष में दिल्चस्पी लेने वाले लोगों में काफी उत्सुकता है जब ये अदभुत नजारा आस्मान में दिखाई देगा उस दोरान उतरी अमेरिका के कई देशों में कुछ वक्त के लिए अंधेरा चा जाएगा अब आपको बताते हैं कि 8 अप्रेल को लगने वाला पूर्ड सूरे ग्रहन सिर्फ सूरे ग्रहन नहीं है बलकि आस्मान में आपको कई और अध्भुत नजारे भी देखने को मिलेंगे विज्यानिकों के मुताबिक ग्रहन के शुरवात के कुछ समय पहले एक विशिष्ट चाया दिखाई देगी जो आने वाली घटना की नकल होगी इसकी शुरवात पश्चिम दक्षण पश्चिम आकाश से होगी ग्रहन से जैसे ही अंधेरा चायेगा दिन में ही आसमान में तारे ग्रह तो दिखाई ही देंगे साथ ही हो सकता है कि आसमान में दूसरी चमकीली वस्तूओं को भी आपको देखने का मौका मिले मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक स्पेस साइंटिस्ट का कहना है कि पूर्व सूरे ग्रहन के वक्त पूर्व दक्षण पूर्व की ओर तारा दिखाई देगा जो सभी तारों में सबसे चमकीला है अलाकि अमेरिका के टकसास या मेक्सिको में से नहीं देखा जा सकता है क्योंकि ग्रहन के समय ये शितिज से नीचे होगा स्पेस साइंटिस्ट के मुताबिक पूर्व सूरे ग्रहन के दोरान आकाश में चांदिनी रात जितना अंधेरा नहीं दिखता है बलकि ये अंधेरा उतना ही होता है जितना सूरियोदे के खरीब 20-40 मिनट पहले या सूरियास्त के 20-40 मिनट के बाद होता है ऐसे में आसमान में शुक्र आमतौर पर बहुत साफ दिखाई नहीं देता है इसके लावा सूरिय के नजदीक दूसरे चमकीले तारे भी दिखाई देते हैं स्पेस साइंटिस्ट के मुताविक ग्रहन के समय शुक्र सबसे चमकीला दिखाई देगा और शुक्र सूरिय से लगभग 15 डिगरी पश्रिम यानी नीचे दाएं पर होगा आसान भाशा में कहें तो आपके हाथ की लंबाई पर पकड़ी गई आपकी बंद मुठी का माप खरीब 10 डिगरी है इसलिए शुक्र सूरिय से खरीब 1.5 मुठी की दूरी परस्तित होगा आस्मान में दिखाई देने वाला सिर्फ यही एक अद्भुत नजारा नहीं है बलकि शुक्र के बाद दूसरा सबसे चमकीला ग्रह ब्रहस्पती भी पूर्ड सूरिय ग्रहन के दौरा नजर आएगा यह सूरिय से लगपक 30 डिग्री पूर्व यानि बाई और उपर स्तित होगा इसके आसपास जूसरे ग्रह भी होगे लेकिन यह कहना मुश्किल है कि यह आसानी से दिखाई देंगे बात करें शनी और मंगल की तो शनी और मंगल सिलसले वार सूरिय से 35 डिग्री पश्चिम में होगे छोटा ग्रह बुद्ध सूरिय से 6 डिग्री पूर्व में होगा लेकिन बहुत कम तेवरता होने की वज़े से लोग इससे नहीं देख पाएंगे आँ वही जहां तक सितारों का सवाल है ये ग्रहन आपको आकाश की चमक देखने का एक अच्छा मौकस जरूर देगा क्योंकि साफ मौसम में चमकीले तारे आकाश के जादतर पूर्वी हिस्से में अच्छी तरह सिस्तित होंगे मैं स्पेस साइंटिस्ट का कहना है कि पूर्व सूरे ग्रहन का ये नजारा बहुत कम देखने को मिलता है और अगर मिलता भी है तो पूरे ग्रहन में चंदर्मा की चाया के ऊपर की ओर एक धुंदला नीला रंग दिखाई देगा जिसकी वज़े से सूरे के बहारी किनारे चान की चाया से नहीं ढखपाएंगे ये रोश्नी शितिच के चारों ओर एक उजवल सीमा पनाएगी जो ग्रहन की चाया के बहार हवा में केसरिया रंग बना सकती है यानि सभी रंगों में के सर्या रंग विशेश रूप से प्रभाव साली हो सकता है ऐसे में छ्वाया के बाहर से प्रकाश बीला या लाल हो सकता है आला कि ये रंग छ्वाया के किनारे से उसे देखने वाले शक्स की दूरी पर डिपेंट करता है अगर कहा जाए तो पूर्ण ग्रहन के दोरान दूसरे ग्रहों तारों और आसमान में बदलती रोशनिया आपको देखने को मिलेंगी अगर आप भी स्पेस के रहस्यों में इंट्रेस्ट रखते हैं तो आपको स्वैम इसे देखना होगा और कहीं गलती से आप इस बार चूग गए तो फिर आपको दो बारा ऐसा नजारा देखने के लिए 20 सालों तक का अंतिजार करना होगा खेर यह वजय आपको कैसा लगा इस वीटियो पर आपकी क्या रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा देखते रहें नूसरेशन डिजिटल शुक्रिया